सो आजम शुरू करने वाले हैं और्गेनिक केमिश्ट्री का फहला लेक्चर क्लास टेंथ सो यह बेसिकरी चप्टर जो है यह कार्बन और इसके कंपाउंड्स के उपर नियद्धारित है में सूर्स ऑफ टॉक की यही है कि कार्बन है कार्बन के कंपाउंड्स है रियक्शन्स हम इन्ही को इस चेटर में अच्रह समझेंगे पढ़ेंगे ऑनांगी क्या होता है मंतुरी जान लेते हैं और सब्राइख सिपाइख्च क्य प्रांच ग्रांच उपांच उपमिश्ट्री त इस अधिशा में और इस ब्रांच फेश्ट्री जपाइश अ मिच् सहा-जार्यृ properties and the reactions of compounds containing carbon in covalent bonding मतलब main source of talk क्या हो है इस चाप्टर का,source of talk ये है कि हम mainly परेंगे carbon के बारे में carbon and compounds of carbon एंड कंपाउंड ओफ कारवन इनके हम पढ़ेंगे प्रॉपर्टीज को पढ़ेंगे इनके स्ट्रक्चर को जानेंगे और इनके रियक्शन को समझेंगे ठीक है तो यह और गिनिक केमिस्ट्री का जो सीरीज इस पर यह निजदारित है लेकिन इससे पहले हमको चाहिए बेसि इससे पर इससे भी आपर कई कोई भी कंपाउंड जिसमें कार्बन है वह और गैरेनिक कंपाउंड है ठीक है तो हमें एक्जाम्पल चाहिए हम क्या एक्जाम्पल ले सकते हैं हम ले सकते हैं तो मेइन सोर्स अफ एनरजी और दा ओर्गेनिजम्स लिविंग उन देज़र्ट ग्लुकूस जो अपना C6 H 12 O6 है यह अदब यह नहीं होगा तो हम कैसे बचेंगे यह खुद ही एक और्गेनिक कमपाउंड है एक कार्बन कमपाउंड हैं एक बायो मॉलेक्यूल है ठीक है यह कार्बन कमपाउंड है इसके बाद यूडिया जो मतलब मैजर वेश्ट प्रडॉक्ट नहीं तू इसका फॉर्मूला स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ठीक है तो यह मैजर एक्स्ट्रेटरी प्रडॉक्ट आप मैमल्स मैजर एक्स्ट्रेटरी प्रडॉक्ट्ट्ट जो है अपना मैमल्स इसके अतिरिक्त हम एल्पीजी जो है जो हम खाना बनाने के लिए एल्पीजी उसकरते हैं वह भी ब्यूटेन है वह बैसे कली तो यह कुछ एक्जांपल्स यह मैंने यह मतलब बहुत से कार्वन कंपाउंड सफ्ट्रियंट कैसाथ करके पाल्वन क्यों बनाता है यह आगे पढ़ेंगे फवेंगे वह बनाता है सो अब पर करणे वाला यह उस के डिफरेन्ट वह नेच हम पढ़ेंगे तो काहानी शुडू हुई कार्बन से कार्बन से ठीक है कि सो कार्बन जो है वह एक नॉन मेटल है तो और नॉन मेटलिक केरेक्टरिस्टिक्स भी शो करेगा फिर्मिकल केरेक्टरिस्टिक्स पर तो रहा हम ध्यान देते हैं ठीक है अर्बन ऑक्साइड्स ऑफ नॉन मेटल आट बेसिकली एसिडिक होते हैं और नॉट्रल तो यह बहुत ही इंपॉर्टन पॉइंट है एसिडिक तो सबको बता लेकिन नॉट्रल हरकिसी को पता नहीं होत फिर्मिकलंट ह्द्रwork देख लीजें आप कारवन एकक्सीडिक जीकार्वन के सब्सक्राइब्स प्रेजसें और उसने बनाया कारवन ड्यकसाइड अकशीट वरी सबक्रावटर में करते हैं हमको एसिडि मिलता है गे जाम केडर में कार्बरन के जो कार्बन के जो आकसाइद तो कार्बन का अक्साइड यो क्या स Premium पता है तो ही कार्बन के साथ रेक्साइड थे क्षोट करने पर है लेकिन डेति निओट्रल तो इसका पीएच जो है वह बड़ाबाट तो सेवन है यह जो है इसको गराम पानी में डिजर्ब करते हैं पीएच बनेगा वह सेवन ही रहेगा उससे ज्यादा भी नहीं होगा कमें लेकिन कार्बोन एक एसे जो है उसका पीएच वह बिलेस गन सेवन तो सेवन से कम होगा तो कार्बन जो होता है वह ग्रूप 14 में है मौड़न पीडरेक्टेबल के गृप 14 में है रर्टीकल के वर्टीकल कॉलम यू इट यूकं से अगर्टीकल कॉलम से यह कार्बन लगा हुए है यह फिस अग्शा कार्बन के जो आख्री शिए उस में चार एलेकट्रून होते हैं तो ठीकिक है बेसिकल अगर हम मानके चले को अभी श्राम जानने लिए इस दुनिया में हर चीजिसको बनना है तो एटम को भी बनना यह बनना तो एटम के लिए नोबल गयाश जैसा और हमको तो हमको वह या फिर दो अपने आखिर के वह ही स्टेबलिटी है ने प्रॉपर वह यही stability है, ठेक है, तो अगर हम इसको मान के चले, तो कार्बन को अगर octet चाहिए, तो मतलब noble gas electronic configuration चाहिए, तो उसे 4 electron lose करना होगा, या फिर 4 electron gain करना होगा, अगर वो 4 electron lose करता है, तो वो helium जैसा electronic configuration देगा, मतलब कार्बन का electronic configuration two four होता है, अगर वो चार electron को louse कर देगा तो उसका जो shell होगा, last equation होगा और उसमें 2 electron होंगे तो यह हिलियम जैसा है ना तो हिलियम का structure बनायेगा ठीक, या फिर वो 4 electron दूसरा किसी चीज से ले ले, 4 electron अगर वो ले लेगा फिर से चार electron अगर वो ले लेगा तो उसके आखिर के शल्मेट एक्रोन है वह किसके जैसा होगा वह नियोन जैसा होगा तो यह भी स्टेवेलिटी है वह भी स्टेवेलिटी है कार्बन के पास दो पात्वेज हैं स्टेबल होने के लिए अगर हम ऑक्टेट के नजरिये से देखें लेकिन बेसिकली प्राव पॉ कीसे होगा स्टेबल तो स्टेबल बनने के लिए वो कर्बन यार इलेक्टरों चेर करता है बागी कर्द के साहथ ठर्ट बबन स्टेबल बनता है तो कार्बन क्यों चार एलेक्ट्रों ना लेता है ना चार एलेक्ट्रों देता है यह क्यों यह हम आगे वाले स्लाइड में जानेंगे कार्बन चार एलेक्ट्रों ना ही दे सकता है और ना ही चार एलेक्ट्रों ले सकता है ठीक है तो ओनली वे फोर कारबन तो बी स्टेबल स्टेबल इस बाई शेरिंग एलेक्ट्रोंस ठीक है वह शेयर करकी स्टेबल बनेगा तो यहाँ पर मैंने लिया है स्लाइड में कि कारबन के नोगार्बन के नोट गेन और लूस फोर एलेक्ट्रोंस घारबन चार यहाँ ले सकता और ना दे सकता है क्यूँ ऐसा क्यों नहीं हो सकता तो फोट पर अलाइण और टो किसें थाक्ट्रों कव यह हो अगर फोगर्शन करता है कि इंख एकल्न होगे एवेंचुएल बात है तो 8 लेक्ट्रोन है मतलब नियोन का श्ट्रक्चर है नियोन का स्ट्रक्चर है तो स्टेबल होगा लेकिन यह पॉसिबल नहीं है क्योंकि प्रोटौन तो हिल सकते हो ने नूकलियस से प्रोटोन तो छे ही रहेंगे तो एक्टोमिक नंबर इक्वल टो प्रोटोन नंबर होता है एक्टोम मतलब आपके प्रोटोन तो सेम ही रहेंगे तो इलेक्ट्रोन दस प्रोटोन छे छे प्रोटोन उन दस एक्ट्रोन को पकट के नहीं रह सकता इसलिए यह पॉ यह पोस्सिबल नहीं है हमने समझेस लिए अगर वह चार एलेक्टरॉन किसी थरह लूइज रहे तो आखिर के शल में होगाए ये दो इलेक्ट्रोन तो ये स्ट्रिक्टर रण गया हीलियम का ये भी अपने आप में एक स्टेविलिटी है ये भी पॉसिबल नहीं क्योंकि उन चार एटम्स को उन चार एटम्स को अगर हम एक एटम से हटाना चाहे हमको बहुत ही ज्यादा एनर्जी चाहिए और उस छोटे इतना energy प्रवाइट करना impossible है पॉसिबल ही अगार किसी तरह possible हो भी गया तो वह सच एटम फोल भी highly unstable के कारण हो नहीं सकता तो हमको conclusion मिलता क्या है कार्बन के नाइदर लोस फोर इलेक्ट्रॉन नौर गेंट फोर इलेक्ट्रॉन तो उससे स्टेबल बनने के लिए अपने को दूसरों के शार्थ share करना होगा है तो हमको इससे मिलता हैह स्टेबलन का मतलब और और कोविलेंट का मेंद़ब इलेक्ट्रांज का शेयरिंग मतलब mutual बड़ाबर में से तो कार्बन इस ट्रचराहेडरल अपना एक्स्ट टॉपिक तो यह एक गया इनसे इसे एपना है the four valences of carbon do not line a plane but are directed towards the four vertices of a regular tetrahedron ठीक मतलब carbon के जो चार valences होते है वो किसी plane पे नहीं है वो 3D plane पे लगे हुए है वो 2D plane पे नहीं है वो एक 3D plane पे है ठीक है तो वो 3D plane पे कुछ इस्तर सिच्वेटेड है उसी थरह जिस थरह मतलब चार एक regular tetrahedron है उसके चार कोने जैसे होंगे अगर एक solid मतलब 3D space पे वैसे ही इसके चार वर्टिसेज भी ऐसे ही कुछ होते हैं ठीक है उनके वर्टिसेज कुछ इस प्रकार होते हैं ठीक है अब यह पर बोला है दा एंगल बिट्विन दा टू अट्रेसेंट वेलंसी ऑफ कारवन इस 109 डिग्री 28 मिनिट ठीक है विच इस अगल को हम टटरा हिद्र लंगर भी कहते है राफ़ी कहां गया है जो एक्स्त गणना nya आ प्रमत ला इंट्विए वो अलो उट्रॉपSpot का होते हैं तो आ प्रमत वेलिश्ग वेलियूंप संटी क्याल ठीक हैं डीक वेलिग्व उसम्टeder इंदेन्टिकल प्रोपरटी बट बट डिफरेंट फिजिकल प्रोपरटीज फिजिकल प्रोपरटीज आर्कॉल अलोटॉपस ऐसे अल्ए। ट्रॉप्स, ट्रॉक है। तो एक अलिमेंट के बहुत से फॉर्म होते हैं, नंहीं कमिल प्रपर्टी ने होगी लेकिन प्रपर्टी लग होगी न क्या खेंगे खाईंगे आलोटरॉप्स ट्रॉक है, तो बिसी कलिए तो कार्बन के तीन पर पढ़ना है तो इस कार्बन एक एटम मानके चलिए यह लिखा यहाँ पर कार्बन एक है तो उस कार्बन एकम में जो मतलब वह चार दूसरे कार्बन एकमों के साथ जॉइन है मतलब वह जो उन्हें के बीच में बाद है और को बेलेंट मतलब एक ट्रॉंस के शेरिंग से बना हुआ थिक तो यह पर गया विलन सी दूसरा आपर तीसा आपर चौत आपर तो ऐसा होता ह होता ही जाता है है और लॉंग चेंज और फॉर्म लॉंग चींज ठीक है तो इस अरेंजमेंट गिव्स डामंड रिजीड एंस ड्रॉंट क्योंकि यह ज़ो मतलब बाद इवह बहुत स्ट्रॉंग होते हैं क्लॉज भेक्ट इसके कारण जो डामंड का स्टॉट्चिर बहु जो स्ट्रॉण होता है बहुत रिजिड होता है ठीक है जो डामन इस प्रेजटली दे हाइड सबस्तेंस नोल मतलब अर्थ में सबसे हार्ड अभी तक डामन है ठीक है सो carbon का next allotrop है graphite so graphite एग रिफाइट consists of sheet और layers of carbon atom जैसे की मैंने यापर दिया गया यहां यह एक layer है तो वो 2D structure होता है यहां पर लिखा एक 2D structure होता है तो ठीक है यह पर बोले एक जो कार्बन एटम होता ग्राफाइट में तीन अधर तीन और तीन कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है मतलब एक वेलंसी खाली है ठीक है और वह कुछ इस तरह जुड़े हो हो थे कि वह जो लेयर बनता है वह हक्सागोनल लेयर है मतलब उसमें छे स सब्सक्राइट है 1,2,3,4 पाझचे कश एक कर्बन एटम है यह वाला कार्बन यहाप gehा ऐहा पर जायेगा रों क्या है इक होगा एलेकक्रियसीटी क्डशन होगा electricity conduction होगा मतलब graphite is the only elotropic form which possess the electrical conductance मतलब electricity pass कड़ाता ही है समझ गई बस तो diamond जैसा है नहीं है diamond makes 3D rigid structure है लेकिन तो graphite है वह दूबला पतला weak structure है ठीक है तो यह जो various layers होते हैं मतलब layer की बीच में कोई एक force होता है वह force होता है उसे कहते हैं वेंडर वाल force ठीक है तो यह इतना weak force होता है कि एक layer दूसरे की ओपर से slip out करके निकल जाएगा ठीक है तो यह बहुत weak force होता है यह adjacent layers की बीच में है ठीक है बस इतना ही जानना था आपको नेक्स्ट फ्यूल्रीन यह कार्बन का newly discovered allotrop ज्यादा आइम नहीं हुए से discover हुए दस-पंदा साल हुए होंगे न्यूर डिस्कवर्ड अलोट्रॉप ठीक है यह पर मैंने कहा है फ्यूल्रेंस अरे new class of carbon allotrop जो carbon का allotrop है उसमें यह new class है ठीक है यह स्पेरोडियल मतलब स्पेर जैसा उनका कुछ शेप होता है कुछ सोकर बॉल जैसा मतलब फूट बॉल जैसा होता है तो उनमें carbon atoms की जो मतलब संख्या होती मतलब number of carbon atoms are from 60 to 350 मतलब 350 तक carbon atom हो सकते हैं एक atom मतलब एक molecule में तो there they have even number of carbon atoms ranging from 60 to 350 मतलब 60 से लेके 350 कारवन एटम हो सकते हैं लेकिन जो c60 है वो सबसे stable मतलब stable structure है फ्यूल रिंड का और it was the first to be discovered ठीक है it contains 60 carbon atom मतलब इसमें 60 carbon atom होते है इन शेप फुटबॉल फुटबॉल जीसे शेप में एरेंज हुए होते है तो इसमें 26 मेंबर रिंग्स है और 12 5 मेंबर रिंग्स है मतलब इसका ऐसे है एक दो थीन चार पाच मतलब यह पेंटागोनल रिंग है यहां सिमिलरली एक दो तीन चार पाच है मतलब यहां पर 26 मेंबर रिंग्स है मतलब 20 hexagonal रिंग है और 12 5 मेंबर है ठीक है जो graphite होता है मतलब वो black color का होता है ठीक है ग्रेश black color का कुछ होता है similarly जो फ्यूल्री ने अपना वो भी black color का होता है रूम तबड़े चलपी इस अलसे ब्लैक इसके करण जो चमक होती है इसमें बहुत जयाद है ठीक है हमने पढ़ लिया रेफाइट के बाड़े में ठीक है फिर फ्यूल्रीन के बाड़े में जान लिया ठीक है तो अब हम आके बढ़ते हैं तो carbon का जो versatile नीचर है मतलब इतना carbon कैसे friendly वो ब्लुकोज में भी carbon है यूडिया में भी है है अलपीजिम में भी है के लैंट में भी है अबरिफिंग कारबन हर जगा है क्यों इतना versatile कोई कैसे हो सकता है क्यों इतना versatile है carbon इनहीं को आभी जानेंगे तो पहला जो रीजन है क्या ना वर्साटाइल है क्या है यह क्या है तो प्रोपर्टी ऑफ सेल्फ लिंकिंग अफ कार्बन एटमस तु फॉर्म लॉंग स्ट्रेट ब्रांच्ट एंड रिंग शीप कंपाउंड इस को अपने आप जुर जुर के लंबे लंबे कंपाउंड बनाएंगे वह कंपाउंड स्ट कार्बन एटमस इतने सारे कंपाउंड बना पा रहे हैं दे मोस्ट इंपोर्टन डिजन वाइं कार्बन बहुत वर्साटाइल है वहर अलिमेंट के साथ जुर के लंबा-लंबा चेंड बनाबाड आए है तो नियुमर्स नंबर ऑफ चैक नियुमर्स कार्बन एटमस यह बात है यह तो मैंने स्ट्रेट कंपाउंड देखा देखा यह ब्रांच भी हो सकता है ठीक है फिक निचे से ब्रांच निगल गया और भांच अबी जायेगा आपर तो कर्वदा अब्रांच तो यह होगा अपना ब्रांच यह है निकलना रिंग शेप मतलब रिंग जैसा है जैसा मैं बोला हूं चार कर्बन बना ठीक है यह मैंने कहा आपको यह रिंग शेप है तब प्रोपर्टी ओफ के टेनेशन इस प्रोबबिली ड्यू दू दा स्मॉल साइज अव कार्बन एटम का जो एटम है उसका साइज कम होता है इस छोटे स्काइज के कारण यह शेयर्ड एलेक्ट्रॉन्स को दबाके पगर के रख सकता है मतलब उन्हें जाने नहीं यह देता स्मॉल साइज मतलब शेल्ज भी कम है तो शेयर्ड एलेक्ट्रॉन्स को दबाके रख सकता है रोक के रख सकता है इसी कारण जो कंपाउंड से हो स्टेबल होते हैं फिर इसके बाद कारबन का जो एलेक्ट्रोनिक कंफिर्टरशन वह काफी यूनीक है ठीक है इसके अलाबा क कारवन कारवन के जो ढंव नॉटते हैं बहुत काफी मतलब स्ट्रॉंग मुशकिल हैै 17 अट्राक मतलबर चार यूज को शेयर करता है उट्र 밝가 है ठीक हो सकता है अपनकर अपने चाई अलेक्ट्रोंग स्ट यूफ्पर गयलंदेू ट्रॉरेंटैंड ऊप्भर। सो यह हो सकता है कि carbon जो है वो चार अपने चार एलेक्ट्रों को रिफरेंट डिफरेंट साइट से चार विलेंसी से वो शेर करके दूसरे एलेमेंट का सब कंपाउंड बना ले तो इसका जो साइज होता है बहुत छोटा होता है due to small size of carbon atom the nucleus of carbon holds the shared electron very strongly and because of this reason the carbon compounds are exceptional stable मतलब जो carbon compound होते हैं उसमें carbon का size carbon का nucleus का size carbon का size चोटा हो गया इसलिए उसके nucleus shared electron को दबा के पकड़ के रख देते हैं इलेक्ट्रों को जाने नहीं देते हैं अगर जाना चाहता है तो भी वह जानी सकता है कार्बन का जो न्यूक्लियस है काफी स्ट्रॉंग है साइस छोटा है जोड से पकड़ के रख देगा जाने नहीं देगा तो इलेक्ट्रों रह जाते हैं इसे कारण से कारण के जो कमपाउंड थे एक्सेप्शनली स्टेबल एक क्वेश्चन ऐसा आसकता है बोल देगा वाय कारण कंपाउंड रस्टेबल कि अग्सेशंप्ल भी बोल सकता तो कुछ भी डालेगे रहेंगे एक्जांपल हो हम आगे जानेंगे लेकिन इतना अगर आ गया why carbon compounds are stable बोल देंगे वैलंसी चार है इलेक्ट्रोन चार है वो शेर कर सकता है किसी के साथ भी इसके अलावा उसका small size है तो share electrons को जोड़ से पकरके रखेगा इसी कारण जो compound है वो stable है खतम बात बस यही बात है ठीक है next isomerism very very important यह तो अलग से topic ही मिलेगा पूरा आपको तो अगर एक molecular formula है कुछ molecular formula है वो दो structure को रिप्रेजन करता है वो दो structure होते हूंने हम कहते हैं isomer structural isomer और उस phenomenon को हम कहते है structural isomerism एक इसी फोर एच्टेन अपना है अपना जो इसे हम दो structure दिखा सकते हैं यह तो व्यूटेन का दिखा दिया हमने जो एन व्यूटेन दूसरा हम आईसो ब्यूटेन का बेश्टक्चर इससे दिखा सकते हैं तो आईसो ब्यूटेन और व्यूटेन आईजोमर्ज होते हैं यह दोनों आईजोमर्ज है structural isomers ठीक है वह आगे पढ़ेंगे लेकिन अभी जानके रखिए यह दोनों structural isomers है ठीक है तो कैसे हम आगे जालेंगे तो मैं structure आपको दिखाते हैं अभी जानने के लिए यह सीफोर एच्टेन जो अपना होता है ऐसा कु प्रकार होगा अब यह तिछा गना है थोड़ा सा ठीक है यह अपना ब्यूतेन है ठीक है एन ब्यूतेन और आईसो ब्यूतेन मतलब डों तू मेठायल प्रोपेन वह ऐसा होता है तो यह कुछ प्रकार होगा वो कुछ इस प्रकार होगा वो कुछ इस प्रकार हे उसका स्ट्रक्चर बनता है अब कर नाम देखो कौमन नेम एन जो आयोपेख नेम होता है वह है व्यूतेण और इसका जो कौमन नेम है है जो है इसका जो कमण नेम है जो अपना यह दिखाया इसका नाम और यूपर नेम इसका है तूमिठाईल प्रोपीन तो यह दूना आइसोमर क्योंकि देखो अगर एक दो तीन चार पाँछे साथ नौझ चार और यहा पर भी यह है तो सीफूर इस्टेंस अम जोनों को दिखा सकते तो थी तो पूरा अलग है ठीक है कुछ हद तक समाने लेकिं अलग है तो आईजोमेरिजम के कारण कारवन कंपाउंड के प्रोपर्टी अलग अलग हो सकते हैं तो अगर प्रोपर्टी अलगे तो अलगे तो आगे बढ़ते हैं यह पूरा अलगी टॉपिक है मतलब और ओर्गेनिक के मिस्ट्री की शुरुवात कैसे हुए यह मतलब वाइटल पॉस्ट त्यूरी से आपको समझ में आएगा तो नाइंटीन सेंचुरी तो सभी यह को लगता था कि जो मतलब का और गेनिक कंपॉंड्स है वो मतलब लेबरोटरी में नहीं बनाया जा सकते दोस कं कंपॉंड्स के लिए प्रिपेड़े लेबरोटरी बट कैन वी एक्स्ट्राट्रेक्ट फूम दा लिविंग और गनिजम तो एक साइंटिस्ट तो उसने कहा कि एक थियूरी प्रफुस्ट की कि और गनिक कंपॉंड्स होते है वो लिविंग के अंदर से प्राप की जाता है क अंदर ठीक है जिससे वह कंपॉंड्स बनते हैं तो इसको फॉर्स को हमने कहा वाइटल फॉर्स और थियूरी का नाम दिया गया वाइटल फॉर्स थियूरी तो ठीक है यह चल रहा था एक्सिटेंटली एक बार क्या हुआ हुआ पहानी कि इस बरजेलियस के मतलब कह सकते है जो स्टूडेंच थे स्टूर εν् किः तो उन्होंने क्या क्या मतलं यह चैंटली क्या किया हिन्हों ने योली क्या बना लिए व्लनौन कंपाउंड विचिस spends इंद यूवड़ीन अब इन्होंने क्या किया योडिया एक और गेनिक कंपाउंट इसे लेबरेटरी में इन्होंने बना लिया इन्होंने क्या किया कि यह प्रोडूस्ट एड़ बाइटिंग एक्वस सलूशन ऑफ पोटैसियूं सायनेड एंको मिक्स कर रहां तो नु है एक्वस सलूशन को मीक्स किया और उस मिक्टर को हीट कर रहा थे इन्होंने क्या वनाया है थे एक इनज्ग सायनेट एक ऐनकी मिला आमोनियाऻ सायनेट लेकिन यह और patients एंस्तान से बनता नहीन है तो यह अनस्टेवल था इसलिए यह और गिनिक कंपॉंड रियरेंज हो गया और रियरेंज हो कि यह क्या हुआ इन्होंने यूडिया बना लिया तो यूडिया बनाया मतलब यह तो बहुत बड़े वात है उनके टीचर ने कहा कि यह अंदर से ही बन पाए उनके अंदर एक वाइटल फोर्स होता है वह लेकिन ने तो यह गरवड़ी कर दी गरवड़ी तरही करके यह तो जो यूडिया है वेल नौन कंपाउंड फाउंड इन दा यूडिन ऑप मैमल्स इसे बना लिया लेटरी में तो यह तो गचब हो गया ना तो इससे क्या हुआ उलर सिंतिस्सम को मिला कि वाइटल फोर्स थियोरी का एंड हो गया समाप्ती हो गई वाइटल इसको मार दिया गया तो इससे पता चला कि जो वर्गेनी कंपाउंड होने हम लेटरी में भी बना सकते हैं तो यह रियक्शन कैसे हुआ मैं वह रियक्शन दिखाता है आपका जो पोटेशियम सायाइनेट होता है उसका फॉर्मिला था के सी एनो तो एक को सिलोशन मान लेते दोन होगा समिलरली एमोनियम क्लोराइड एन फॉर्ट ल होता है ठीक यह था उन्होंने क्या किया हीट किया इसको कि करने के बाद हमको मिला एन एच फॉर सी एनो एक वस प्लस के सी एन और यह रियक्शन क्या हुआ रियक्शन जान लीजिए अगा डबल लुक्त अब स्थान हुआ तो यह क्या बनन हो एन एस फॉर सी नो मिमुनियम साइन एट इन फॉर्ट यह फॉरिया था बहुत अंस्टेबल फोरा जब और हीट किया हमने इसको तो यह क्या दिया हमको एन एच टू सिओ एन यह अच्छा कोश्चन है आ भी सकता है तो वह कंपाउंड जिनमें कार्बन भी होता है और हाइड्रोजन भी होता है उन्हें हम कहते हैं जाल लेते हैंISA के गजंपाल हम जाल लेते हैं ब्यूटेन पकल लो इति पकल लो सब क्या है ने हैं की वो थेक्रोजन और करवन से बने हुए यह सब क्लासिफिकेशन वह अलग बात है वह हम आगे पढ़ेंगे विसकली क्लासिफाई कि हमने इनको हाइड्रोकर्बन ठीक है बढ़ते आगे स्कूर्ण है काइड्रोकर्बन यह उसके बीच में स्कूर्ण होग है बडर में एक उसके बीच में सिंगल वांड इसको हम कहेंगे है saturated hydrogen carbon है उसके बीच में single bond हो गां मतलब two electrons are being shared ध्या है यह अपना है क्या अलकीन है अलकीन मतलब सिंगल बंड है carbon के बीच में ठीक है तो नेक्स्ट है unsaturated hydrocarbons the hydrocarbons having double bond between the carbon carbon bond or triple bond are called unsaturated hydrocarbons all the unsaturated hydrocarbons are called collectively alkynes और alkynes तो अगर alkyn जो होगा alkyn में होगा double bond double ठीक है लब दो bond ठीक है टू बॉन्ड वजब डबल bond मांगे चलिए और alkyn जो होगा अपना उसमें होगा triple bond ठीक है triple bond होगा ठीक है ठीक है तो आज के lecture में बस इतना ही so next lecture में हम आयोपेक नेमिंग अलकी नलकाइन होमोलोकस सीरिस बगयरा बगयरा इन सब के बारे में जानेंगे ठीक है थैंक्यू भब क्यो प्लाइन हो मेंadenी के ने अचना है